हेलो फ्रेंड्स तो आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन से इलेवन तक, ठीक है? और कल हमने, मैंने आपको पढ़ाया था एक्सरसाइज 3.3 के सिक्स क्वेश्चन नंबर सिक्स तक। तो आज हम पढ़ेंगे सेवन टू इलेवन तक के क्वेश्चन। तो इसमें जो सबसे पहले फ़र्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन हमें गिवन है कि tan pi by four plus x by tan pi by four minus x is equal to one plus tan x by one minus tan x का होल स्क्वायर। तो हमें ये प्रूव करना है कि इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी। तो हम इसे सॉल्व करते हैं। तो हम लिखते हैं लेफ़्ट हैंड साइड। तो हमने लेफ़्ट हैंड साइड इसको सेम टू सेम क्वेश्चन को ऐसे उतार दिया और इसको फ़र्स्ट एंड सेकेंड टर्म में हम इसे डिवाइड कर देंगे। ये ऊपर का है और ये नीचे का है, ठीक है। तो हम इसमें जो इम्पोर्टेंट फार्मूला है, हम कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे वो लिखेंगे हम टेन एक्स प्लस वाई, क्योंकि ये एक्स और प्लस वाई की फॉर्म में है। तो टेन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला हो जाएगा tan x plus tan y and one minus tan x into tan y, ठीक है। ये फ़र्स्ट के लिए होगा, ऊपर वाले के लिए। अभी ये नीचे वाला टर्म है हमारा टेन एक्स माइनस वाई की तरह, तो हम इसमें फॉर्मूला यूज़ करेंगे second formula tan x minus y. तो इसका फॉर्मूला है tan x minus tan y and one plus tan x into tan y. तो चलो हम इस फॉर्मूले में इसकी वैल्यू रख देंगे एक बार pi by four plus x and pi by four minus x, ठीक है। एक्स की जगह pi by four and y की जगह एक्स। तो हमने ये इसकी वैल्यू पुट कर दी है यहाँ पे pi by four tan pi by four and plus tan x and upon one minus tan pi by four into tan x and इसके अपॉन हो जाए इस पूरे का अपॉन, क्योंकि ये पूरे का है, ठीक है। तो इस पूरे के अपॉन में ये आ जाएगा tan pi by four minus tan x and upon one plus tan pi by four into tan x. अब हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे जो टेन पाई बाय फोर है, चूंकि tan pi by four is equal to होता है वन, तो हम इसमें इसकी टेन पाई बाय फोर की वैल्यू रख देंगे, ठीक है। तो tan pi four by pi by four की हमने वैल्यू रख दी यहाँ पे, तो ये हो गया वन, ठीक है। तो ये बच गया one plus tan x and upon में यहाँ पे भी टेन पाई बाय फोर का वन हो गई, तो यहाँ पे भी खाली टेन एक्स बच गया, तो ये हो गया one minus tan x and same ऐसे ही इसमें भी यही हो गया, ठीक है, नीचे सेकेंड टर्म में, तो यहाँ पे भी वन बच गया एंड माइनस का माइनस एंड टेन एक्स का टेन एक्स, देन उसके बाद अपॉन वन का वन प्लस का plus tan by four pi by four की जगह वन एंड टेन एक्स का टेन एक्स, तो यहाँ पे सिर्फ टेन एक्स बच गया। अब हम क्या कर सकते हैं, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं tan one plus tan x upon one minus tan x into, तो ये जो अपॉन में नीचे, तो ये वैल्यू यहाँ पे सेम टू सेम आ जाएगी, ठीक है। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे ये प्लस था, ठीक है, यहाँ पे ये सॉरी नहीं, ये माइनस ये ये माइनस ये, ठीक है। तो ये हो गया, ये नीचे की वैल्यू ये चली गई ऊपर तो ये आ गया one plus tan x and ये अपॉन में ये बच गया वन माइनस टेन एक्स, ठीक है। अब इनकी पावर क्या है, इसकी भी पावर वन है, इसकी भी पावर वन है, इसकी भी पावर वन है और इसकी भी पावर वन है, क्योंकि जब नंबर सेम होते हैं तो उनकी पावर वन वन होगी, ठीक है। तो इनको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया हमारा answer one plus tan x की होल स्क्वायर, बोथ का होल स्क्वायर आ गया। और ये आ गया one minus tan x into one minus tan x, यानी वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर। तो ये हमारा प्रूफ हो गया ये। तो इसको पूरे की पावर हम इस तरीके से लिख सकते हैं, one plus tan x upon one minus tan x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन हमें गिवन है कि cos pi by pi pi plus x into cos minus x upon sine pi minus x into cos pi by two plus x is equal to cot square x. तो ये हमें प्रूव करना है कि इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारा cot x, cot square x के बराबर आएगी, ठीक है। तो इसके लिए हमें कुछ फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे। तो इसके लिए जो मोस्टली हमारे फॉर्मूले यूज़ होंगे वो इस तरीके से हैं। जैसे नंबर फर्स्ट यहाँ पे कॉस पाई प्लस एक्स यानी one eighty plus x is equal to minus cos x. Second यहाँ पे हो गया cos sorry sine pi plus x यानी sine one eighty plus x is equal to minus sine x. Same इसको भी लिख सकते हैं हम कॉस नाइन्टी प्लस थीटा हो गया एक तरीके से, ठीक है। Cos pi pi by two plus x is equal to minus sine x and sine pi by two plus x equal to cos x and sine ये पाई माइनस एक्स के लिए, तो पाई माइनस एक्स के लिए हो जाता है इसकी value sine x and cos pi minus x के लिए हो जाएगी इसकी वैल्यू माइनस कॉस एक्स। ये फॉर्मूले हैं, ठीक है, इनको याद कर लेना जो भी क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसके बाद ये cos pi by two minus x is equal to cos x and sine two pi minus x equal to होता है माइनस साइन एक्स। और जो कुछ क्वेश्चन मैंने आपको पहले बताए थे फॉर्मूले, तो इसमें जो फॉर्मूला यूज होगा वो है ये sine minus x is equal to minus sine x and cos minus x is equal to cos x. तो ये मैंने आपको पहले ही पढ़ा रखे हैं, ठीक है, इस टाइप के। तो अब बात करते हैं हम क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन हमें जो दे रखा था उसका हम सोल्यूशन करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो इसमें क्वेश्चन हमें दे रखा था cos pi plus x into cos minus x and cos pi minus x into sorry ये sine pi minus x and cos pi by two plus x. तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे हमको चूँकि हमें पता है कॉस पाई प्लस एक्स, तो ये देखो ये कॉस pi plus x, ये हो गया हमारा cos pi plus x equal to minus cos x. तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं minus cos x and cos minus x is equal to इसकी वैल्यू होती है cos x and sine pi minus x इसकी वैल्यू होती है sine x and cos pi by two plus x इसकी वैल्यू होती है माइनस साइन एक्स ठीक है, अब ये ऊपर भी और नीचे भी माइनस है तो इस माइनस से ये माइनस कट जाता है, कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा बचा cos x into cos x and sine x into sine x. तो इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो गया cos square x upon sine square x. और चूंकि हमें पता है cos x upon sine x is equal to होता है कॉट एक्स, ठीक है, बाकी ये स्क्वायर है तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर एक्स। तो यही हमको प्रूव करना था। बाकी ये कुछ इम्पोर्टेंट फार्मूला बाकी ये कुछ इम्पोर्टेंट फार्मूलाज हैं तो इनको भी पढ़ लेना। तो ये आने वाले जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें यूज़ होंगे। ये cos x plus cos y and ये cos x minus cos y, sine x plus sine y and sine x minus sine y. तो ये फॉर्मूले भी आगे आने वाली जो हमारी एक्सरसाइज होगी उनमें हम यूज़ करेंगे। तो ये भी इम्पोर्टेंट फार्मूलाज हैं। बाकी कुछ इम्पोर्टेंट फार्मूलेज ये हैं, जैसे two cos x into cos y is equal to cos x plus y and plus cos x minus y. Second है यहाँ पे minus two sine x into sine y equal to cos x plus y and minus cos x minus y. Third है इसमें two sine x into cos y equal to sine x plus y and plus sine x minus y. And fourth formula है two cos x into sine y equal to sine x plus y and minus sine x minus y. अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। तो क्वेश्चन नाइन हम नाइन हमें गिवन है cos three pi by two plus x into cos cos two pi plus x and into ये ब्रैकेट में, ठीक है, ब्रैकेट में cot three pi by two minus x plus cot two pi plus x equal to one. तो ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे। तो ये हमारा एक टर्म हो गया, हम इसे डिवाइड करके सॉल्व करते हैं। ये हमारा फर्स्ट टर्म हो गया यहाँ तक और ये हो गया हमारा सेकेंड टर्म, ठीक है, ये वाला। तो हमें पहले फर्स्ट टर्म को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट टर्म के लिए हमें जो फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, क्योंकि फर्स्ट टर्म है हमारी cos pi by three by two plus x into cos two pi plus x, ठीक है। तो यहाँ पे x plus y, cos x plus y and cos x plus y. तो कॉस एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला होता है cos x plus y equal to cos x into cos y and minus sine x into sine y. तो हम इसको इसमें रख देंगे। तो ये हमारा हो गया खोलने पे, फॉर्मूले पे रखने पे ये हो गया cos three pi by two into cos x and minus sine three pi by two into sine x ठीक है एंड इंटू ये सेकेंड वाला cos two pi into cos x and minus sine two pi into sine x अब देखो साइन ये कॉस थ्री बाई टू की वैल्यू होती है ज़ीरो ठीक है and sine three by by three pi by two की वैल्यू होती है माइनस वन ये हो गया माइनस वन ठीक है? और ये हो गया कॉस टू पाई की वैल्यू होती है one and sine two pi की वैल्यू होती है ज़ीरो तो देखो, इस टर्म में ये ज़ीरो है तो ये पूरा ज़ीरो हो गया, ठीक है? तो यहाँ बच गया हमारा और ये हो गया वन क्योंकि इसकी वैल्यू है माइनस वन तो ये माइनस माइनस हो गया प्लस तो यहाँ बच गया वन एंड साइन एक्स तो ये आ गया हमारा साइन एक्स ठीक है, इस टर्म में एंड इन टू ये वाला इन टू का इन टू ये हमारा कॉस पाई बाई टू की वैल्यू हो गई वन तो ये बच गया यहाँ पे कॉस एक्स का कॉस एक्स और ये टर्म्स भी हमारी पूरी क्या हो गई है ज़ीरो हो गई है। तो हमारा जो आंसर आएगा फ़र्स्ट का वो हो गया sine x into cos x अब हम सॉल्व करते हैं इसकी सेकेंड टर्म को। तो सेकेंड टर्म थी cot three pi by two minus x and plus cot two pi plus x तो यहाँ पे जो ये हमें सेकेंड टर्म्स है तो इसमें हम जो फॉर्मूला यूज़ करेंगे, क्योंकि ये x minus Y की फॉर्म में है तो पहले तो हम इसको इस तरीके से लिख देंगे कॉट को, क्योंकि कॉट इज इक्वल टू क्या होता है, cot x is equal to cos x by sine x तो ये हम लिख देंगे cos three pi by two minus x and sine three pi by two minus x. Same इसको भी ऐसे लिखेंगे, प्लस का प्लस एंड कॉट को लिखेंगे हम कॉस एक्स बाई साइन, ठीक है। तो ये cos two pi plus x and sine two pi plus x, तो ये हो गया हमारा x minus Y, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा x plus Y से। तो यहाँ पे फोर फॉर्मूले हम यूज़ करेंगे, एक तो हम करेंगे कॉस x minus Y के लिए, एक करेंगे हम कॉस x plus Y के लिए, एक यूज़ करेंगे हम कॉस x minus Y और एक हम सॉरी ये साइन x minus Y और एक यूज़ करेंगे हम साइन x plus Y. तो ये फॉर चारों फॉर्मूले हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। Cos x minus y is equal to cos x cos y plus sine x sine y. Second cos x plus y cos x cos y minus sine x into sine y and sine x minus y is equal to sine x cos y minus cos x into sine y. And fourth हो जाएगा हमारा साइन एक्स प्लस वाई के लिए sine x cos y plus cos x into sine y. तो अब हम इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे, इसको फॉर्मूले को खोल देंगे। तो ये हो गया cos three pi by two into cos x plus sine three pi by two into sine x, ठीक है, फर्स्ट टर्म को इसको।
इसमें सेकेंड टर्म खोली तो हमने नीचे वाली तो ये हो गया sine pi by three into cos x and minus sine x into cos three pi by two. ठीक है, तो अब देखना ये थ्री पाई बाई टू की वैल्यू हो गई ज़ीरो, इसकी वैल्यू होती है sine three pi by two की वैल्यू होगी माइनस वन। ये मैंने आपको टेबल बता रखी है उसी से है, ठीक है। And sine three pi by two इसकी भी वैल्यू होगी माइनस वन और इसकी हो गई यहाँ पे ज़ीरो। तो यहाँ पे हमें ज़ीरो रखना है, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे भी ज़ीरो और यहाँ पे माइनस वन। अब देखो इसका अगला टर्म है ये वाली सेकेंड टर्म, इसको अगर हम खोलेंगे तो ये हमारा, हमने इसको खोल दिया कॉस एक्स प्लस वाई से, तो ये कॉस एक्स प्लस वाई से हो गया cos pi into cos x and minus sine pi two pi into sine x, और इसको खोल दिया हमने साइन एक्स प्लस वाई से, तो ये हो गया sine two pi into cos x and plus cos two pi into sine x. तो ये साइन टू पाई की वैल्यू हो गई ज़ीरो, यहाँ पे भी कॉस टू पाई की वैल्यू हो जाएगी वन, यहाँ साइन टू पाई की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो और यहाँ हो जाएगी इसकी कॉस टू पाई की वैल्यू वन। अब देखो हम इसकी वैल्यू रखने के बाद क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे ये ज़ीरो, तो ये टर्म ज़ीरो हो गई पूरी, ठीक है। यहाँ बच गया हमारा माइनस का, तो ये बच गया हमारा माइनस का और ये हो गया साइन एक्स, तो यहाँ हो गया माइनस साइन एक्स अपॉन में ये देखो ये माइनस है और यहाँ बच गया कॉस, तो ये हो गया माइनस कॉस एक्स और ये टर्म्स हमारी पूरी क्या हो गई, ये हो गई ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा बच जाएगा minus sine x upon cos x और इस माइनस से ये माइनस है, ये माइनस कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इस वाले टर्म में हमारा यहाँ पे वन है तो यहाँ पे बच जाएगा कॉस एक्स, तो ये आ गया हमारा कॉस एक्स, ठीक है। ये टर्म हो जाएगी पूरी ज़ीरो, ठीक है। और ये हो गई हमारी, ये टर्म भी पूरी ज़ीरो हो गई, तो यहाँ पे बच गया वन और ये बच गया साइन एक्स, तो ये हो गया cos x upon sine x, तो ये आ गया हमारा cos x upon sine x. अब हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं sine x upon cos x plus cos x upon sine x. इसके बाद हम इसका एलसीएम ले लेंगे cos x into sine x, तो ये हो जाएगा sine x into cos x, इसका एलसीएम हो गया, साइन की इसके साइन के साथ मल्टीप्लाई हुई तो है साइन स्क्वायर एक्स, कॉस की कॉस के साथ ये हो गया कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। उसके बाद हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ये हमारी फर्स्ट टर्म थी जो हमने सॉल्व करके लाए थे और ये हमारी सेकेंड टर्म का सोल्यूशन है, ठीक है। तो ये sine x into cos x और ये अपॉन में sine x into cos x, तो इससे ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। इसके बाद हमारे पास बच गया sine square x and plus cos square x, ये हमारा ये बच गया। और चूंकि हमें पता है sine square x plus cos square x is equal to one होता है, तो ये इसकी वैल्यू आ गई वन, तो ये हो गया हमारा आंसर जो कि हमें प्रूव करना था।
अब पढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर टेन हमें गिवन है sine n plus one into x and sine bracket में n plus two into x and plus cos n plus one into x and cos n plus two into x is equal to cos x. तो ये हमें प्रूव करना है कि इसकी इसकी वैल्यू होगी कॉस एक्स। तो ये हमारा फ़र्स्ट टर्म हो गया, ठीक है, sine x into sine y की तरह इसको पूरे को एक्स माना और इसको वाई। इसके बाद ये सेकेंड टर्म है, तो सेकेंड टर्म में ये हमारा कॉस एक्स हो गया और ये हो गया हमारा कॉस वाई, ये ये कॉस वाई हो गया इतना, ठीक है। इसको वाई मान लो और इसको एक्स मान लो। तो हम पहले इसका टर्म्स वन सॉल्व करेंगे, ये वाला sine x into sine y वाला। तो इसके लिए जो फॉर्मूला होगा, तो सबसे पहले फॉर्मूला हमारे पास होता है minus two sine x into sine y, तो इक्वल टू होता है cos x plus y into sorry minus cos x minus y. तो हम क्या करेंगे, इसको हमें sine x into sine y का फॉर्मूला चाहिए, sine x into sine y. तो हम क्या करेंगे, माइनस टू को डाल देंगे इसके अपॉन में, ये बटे में, इस पूरे के नीचे। तो ये हमारे पास sine x into sine y का फॉर्मूला आ जाएगा x cos x plus y minus cos x minus y upon minus two. और सेकेंड टर्म के लिए हम यूज़ करेंगे जो फॉर्मूला वो है हमारे लिए two cos x into cos y is equal to होता है cos x plus y and plus cos x minus y. तो हमें चाहिए cos x and cos y का फॉर्मूला, ठीक है। चूंकि हमारे पास क्वेश्चन जो है वो है cos x into cos y में, ठीक है, इसलिए हमें जो फॉर्मूला चेंज करेंगे उसे cos x into cos y में करेंगे। तो ये cos x into cos y में हम इसको लिख सकते हैं cos x plus y and plus cos x minus y और अपॉन में टू। तो ये टू चला जाएगा हमारे इसके अपॉन में, इस पूरे के, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं हम इसके टर्म्स वन को। तो टर्म्स वन में एक फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारा cos x plus y and minus cos x minus y upon minus two. तो ये हमने कॉस और ये एक्स, ये एक्स की वैल्यू रख दी और ये वाई की वैल्यू रख दी, ठीक है। और ये माइनस का माइनस, ये कॉस का कॉस, ये एक्स की वैल्यू रख दी एंड माइनस ये वाई की वैल्यू रख दी और अपॉन में ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है।
अब इसमें इसमें क्या करते हैं फ़र्स्ट वाले में कॉस और इसमें x और इसमें भी x है तो x common लिया तो हमारा ब्रैकेट में बच जाएगा n plus one and plus यहाँ पे बच जाएगा n plus two and minus cos का कॉस इसमें भी x common लिया और यहाँ अंदर बच गया हमारा n plus one ये एंड माइनस का ये माइनस का माइनस और n का n and ये माइनस इसके साथ प्लस माइनस माइनस तो ये हो गया टू एंड अपॉन में माइनस टू। तो देखो, यहाँ से ये n से n cancel हो गया, ठीक है? और इस माइनस टू से ये प्लस का वन गया तो यहाँ पे माइनस वन बच गया, ठीक है, इस टर्म में। इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे बच गया एन एन टू एन, ये यहाँ पे आ गया टू एन एंड ये टू प्लस वन हो गया थ्री तो ये आ गया cos three two n plus three x and minus यहाँ पे माइनस का वन बच गया तो ये हो जाएगा माइनस एक्स, ये आ गया हमारा कॉस माइनस एक्स और अपॉन में माइनस टू। इसके बाद हम सॉल्व करेंगे टर्म सेकेंड को, ठीक है? तो इसको मान लिया फ़र्स्ट इक्वेशन, इस वाली टर्म। अब हम इसके सेकेंड इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, ये हमें गिवन है कॉस एन प्लस वन का into x and cos n plus two into x, ठीक है? तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं ये फॉर्मूले के according, cos x plus y and plus cos x minus y by two. तो हमने ये वैल्यू रख दी यहाँ पे, कॉस ये x की वैल्यू रख दी n plus one into x and plus n plus two into x and plus cos n plus one into x and minus, क्योंकि फॉर्मूला यहाँ पे माइनस है, ठीक है, तो minus n plus two into x by two. अब हम क्या करेंगे, सेम ऐसे ही करेंगे, यहाँ से भी x common ले लेंगे, इसमें भी x common है तो यहाँ x common ले लिया तो ब्रैकेट में बच गया हमारा n plus one, यहाँ पे ये n plus one और ये n plus two का n plus two, ठीक है, n plus का प्लस कॉस का कॉस, यहाँ पे x, यहाँ पे भी x, तो x common लिया, यहाँ पे ब्रैकेट में बच गया n plus one और ये बच गया माइनस, इसको खोल दिया तो ये हो गया माइनस एन एंड ये प्लस माइनस फिर से माइनस एन टू। अब देखो ये n से ये n cancel हो गया तो यहाँ पे बच गया हमारा वन एंड माइनस टू, तो यहाँ पे भी बच गया हमारा माइनस का वन, ठीक है, और यहाँ पे सेम वैसे है तो ये एन एन हो गया टू एन और वन एंड टू हो गया ये थ्री, तो यहाँ पे हमारा बच गया two n and plus three और इसके ब्रैकेट मारने के बाद यहाँ पे बच गया ये x।
ठीक है तो ये बच गया हमारा cos two n plus three into x and plus cos minus x by two. तो ये इक्वेशन सेकेंड हो। अब हम दोनों को सॉल्व करेंगे, ये इक्वेशन फ़र्स्ट और ये सेकेंड। तो ये फ़र्स्ट हमारी इस तरीके से थी, cos two n plus three into x by ये minus cos minus x by minus two and plus cos two n plus three into x plus cos minus x by two. ठीक है, अब देखो हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस है तो ये माइनस को हम यहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं, वैसे इसके आगे होता है, ठीक है ये तो यहाँ माइनस हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस माइनस का, ये प्लस ये चेंज कर देगा, ये वाला माइनस है जो, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ये आ गया हमारा minus cos two n plus three into x and plus cos minus x and plus cos two n plus three into x and plus cos minus x. अब क्योंकि दोनों के बट्टे में टू था तो टू हो गया एलसीएम। अब ये देखो, ये है माइनस का two n plus three x और ये है प्लस का, तो ये इससे कैंसिल हो गया, ये प्लस माइनस कट गया। तो यहाँ पे यहाँ पे बच गया हमारा कॉस माइनस एक्स और कॉस माइनस एक्स, तो ये आ गया हमारा two cos x minus two cos minus x by two. तो इस टू से ये टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे बच गया हमारा खाली कॉस माइनस एक्स। अब चूंकि cos minus x is equal to होता है कॉस एक्स, तो ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, तो जो हमें प्रूव करना। तो अब सॉल्व करते हैं हम आज का लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन हमें गिवन है cos three pi by four and plus x and minus cos three pi by four minus x and equal to minus under root, ठीक है, ये माइनस में under root two and into sine x. तो ये हमें प्रूव करना है कि इसकी वैल्यू इतने के बराबर होगी। ठीक है, तो हम इसे लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड और इसको क्वेश्चन को उतार देंगे लेफ्ट हैंड साइड वाला, cos three by four three pi by four plus x and minus cos three pi by four minus x. तो इसमें दो फॉर्मूले यूज़ होंगे, एक होगा कॉस एक्स प्लस वाई का क्योंकि ये एक्स प्लस वाई की फॉर्म में, और दूसरा होगा एक्स माइनस वाई का, तो क्योंकि ये एक्स माइनस वाई की फॉर्म में है। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे वो हो गया कॉस एक्स प्लस वाई का, और दूसरा हम करेंगे कॉस एक्स माइनस वाई का। ठीक है, तो हम इसको खोल देते हैं कॉस एक्स प्लस वाई की फॉर्मूले से, तो ये खोल के हमारा हो जाएगा cos three pi by four into cos x and minus sine three pi by four into sine x, and ये माइनस का माइनस क्योंकि अलग से खुलेगा तो यहाँ पे हम ब्रैकेट लगा देते हैं। ठीक है, bracket cos three pi by four into cos x and plus Sine three pi by four into sine x. ठीक है तो हम इसको क्या कर सकते हैं, ये जो हमारा थ्री पाई बाई फोर को हम लिख सकते हैं वन थर्टी फाइव डिग्री है ये, ठीक है। अगर आप इसको तीन से वन एट्टी को मल्टीप्लाई करेंगे और फोर से डिवाइड करेंगे तो ये वन थर्टी फाइव डिग्री आ जाएगा। तो ये हर जगह one thirty five and one thirty five and one thirty five degree है। तो वन थर्टी फाइव डिग्री को हम लिख सकते हैं इस तरीके से कॉस 90 प्लस फोर्टी फाइव यानी pi by two plus forty five. तो ये हमारा एक फार्मूला हो, हो गया जो मैंने अभी आपको फार्मूला पढ़ाए थे उसके अकॉर्डिंग कॉस 90 प्लस थीटा के अकॉर्डिंग। तो ये हो गया cos pi by two plus forty five into cos x, यहाँ के कॉस एक्स एंड माइनस का माइनस साइन, ये भी हो गया हमारा 90 प्लस फोर्टी फाइव, ये इंटू साइन एक्स का साइन एक्स, ये माइनस का माइनस, सेम ये आ गया cos 90 plus forty five into cos x का कॉस एक्स एंड ये आ गया प्लस का plus sine 90 plus forty five हो गया ये भी इंटू साइन एक्स का साइन एक्स। अब आगे हम करते हैं तो इसको हम सीधे डायरेक्ट लिख सकते हैं फॉर्मूले से, जो फॉर्मूला होता है कॉस 90 प्लस थीटा का। तो 90 प्लस थीटा का जो फॉर्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग होता है कॉस 90 प्लस थीटा की वैल्यू होती है माइनस साइन थीटा। तो ये आ गया हमारा माइनस साइन फोर्टी फाइव, ठीक है। चूंकि my cos 90 by theta minus 90 plus theta equal to minus sine theta होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो फॉर्मूला बताया उसकी वैल्यू रख सकते हो। तो ये minus sine forty five and into cos का कॉस, ये हो गया माइनस का माइनस, और sine ninety plus theta equal to cos theta, तो ये हो गया cos forty five into sine का साइन, ये माइनस का माइनस, ये कॉस एंड ये हो गया minus sine forty five into cos x cos x plus का plus sine ninety plus theta equal to हो गया हमारा कॉस थीटा, यानी cos forty five degree into sine theta. उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, ये फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू रख दी वन बाई रूट टू, तो ये वन बाई रूट टू हो गया minus into cos x and minus का minus same one by root sine x plus one by root cos x. तो ये देखो ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो ये प्लस साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू हो गई one by root two into cos x plus, अब ये माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया plus minus minus one by root two, और ये हो गया हमारा साइन एक्स का साइन एक्स।
ठीक है तो यहाँ पे आपने ये 45 डिग्री की वैल्यू रखनी है। यहाँ पे भी ये इसकी वैल्यू हो गई, ये इसकी वैल्यू हो गई और ये वाली इसकी वैल्यू हो गई। अब देखो ये है माइनस का root two into cos x और ये प्लस का है तो ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, ये और ये कट गया तो हमारा यहाँ पे बच गया minus one by root into sine x और ये minus one by root two into sine x. तो ये माइनस माइनस हो गया माइनस के टू माइनस वन और ये minus minus two root by two, ये रूट अपॉन में टू है, रूट टू है, तो ये रूट टू आ गया, तो ये हो गया minus two by root two और इंटू साइन एक्स का साइन एक्स। ठीक है, तो अब हम इसको लिख सकते हैं, टू को लिख सकते हैं into root two into root two, तो ये एक रूट टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे बच गया minus root two into sine x. तो ये आ गया आंसर जो कि हमें प्रूव करना था।
तो फ्रेंड्स बाकी के इसके क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में, और बाकी यार चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो एंड शेयर करो। बाकी मैं इस वीडियो का जो पीडीएफ है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जाके मेरी जो ये वीडियो है उसका पीडीएफ आप देख सकते हो। ठीक है, thanks for watching.